अक्टूबर महीने में एफआईएस की बिकवाली भी काफ़ी ज़्यादा हुई है। मंथली नंबर कुछ पैंसठ सत्तर हज़ार करोड़ तक पहुँच चुका है विच इज़ आज तक का हाईएस्ट मंथली नंबर है। अगर वैल्यूएशंस पे।
नमस्कार, मैं हूँ दीपाली राणा, आप देख रहे हैं योर मनी पर्सनल फाइनेंस से जुड़ा हमारा स्पेशल शो जो हम आपके लिए लेकर आते हैं ताकि आपकी मदद कर सके portfolio को बेहतर बनाने में। अगर आपके पास कोई भी सवाल है पर्सनल फाइनेंस से जुड़ा हुआ, आपके portfolio से जुड़ा हुआ, तो आप अपने क्वेश्चन हमें भेज सकते हैं। नोट कर लीजिए तरीका शो में पार्टिसिपेट करने का। आप व्हाट्सएप, ईमेल या सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के थ्रू कनेक्ट कर सकते हैं। Seven zero four five two two zero triple zero हमारा व्हाट्सएप नंबर है। Your money at the rate N W eighteen dot com हमारी ईमेल आई डी है। फेसबुक, ट्विटर पर इस शो को आप लाइव देख सकते हैं, अपने क्वेश्चंस भी पोस्ट कर सकते हैं हैशटैग आस्क आवाज योर मनी लिखकर। आज हमारे साथ आपके सभी क्वेरीज को आंसर करने के लिए FinSafe India के फाउंडर डायरेक्टर मृन अग्रवाल मौजूद हैं। मृन नमस्कार, स्वागत है आपका। और ढेर सारे सवाल एज यूजुअल बिना देरी किए करते हैं शामिल। पहले कॉलर सुरेश गुप्ता भी हमारे साथ कनेक्टेड हैं सवाल पूछने के लिए। सुरेश जी नमस्कार, बताइए क्या सवाल है आपका?
नमस्कार मैडम, मैंने मेरे पास सात portfolio है, मैंने आपको मेल किया है।
जी आ, आप जानना क्या चाहते हैं इस portfolio related?
मेरे सात में रहा हूँ कि जो मैंने सेलेक्ट किए हैं वो portfolio ठीक है या उन्हें कुछ चेंज किया जा सकता है?
Okay, five to seven years का इनका होराइजन है। साढ़े सात पिछहत्तर हज़ार रुपये महीने की इनकी एस आई पी है। इनकी एज में ज़रूर मेंशन करना चाहूँगी, ये सीनियर सिटीजन है, सेवेंटी टू ईयर्स इनकी एज है। फाइव टू सेवन ईयर्स के होराइजन के साथ ये portfolio उन्होंने क्रिएट किया है। निवेश कहाँ कर रहे हैं, जिसमें Motilal Oswal mid cap fifteen thousand per month, Bandhan small cap, Quant large mid cap, ICICI Pru infra में टेन टेन थाउजेंड ईच डाल रहे हैं ये पर मंथ। सालाना दस परसेंट स्टेप अप भी ये कर रहे हैं, ये इनकी प्लानिंग है। कुछ और फंड्स इनके portfolio में देखें तो Invesco India Contra, Kotak multi cap ten ten thousand each, Axis multi cap और एनजे फ्लेक्सी कैप में फाइव फाइव थाउजेंड ईच डाल रहे हैं। तो ये कुछ फंड्स हैं इनके portfolio में। अब बताइए इनके फंड चॉइसेस को लेकर आपकी सलाह, plus five to seven years के होराइजन से क्या एक्सपेक्ट करना चाहिए इनको विद रिगार्ड्स टू रिटर्न।
नमस्ते दीपाली। अम, तो जब हम इनका portfolio देखते हैं, सबसे पहली बात तो ये है कि इनकी एज के हिसाब से आई होप जो इन्होंने ये जो portfolio बनाया है, ये इनके जो एक्स्ट्रा फंड से है वो है, बिकॉज सर्टेनली जो इक्विटी फंड्स होते हैं उससे आपको एक रेगुलर रिटर्न की उम्मीद नहीं रखनी चाहिए। तो आई होप कि आप ये portfolio इसलिए नहीं बना रहे हैं क्योंकि आप एक रेगुलर रिटर्न की उम्मीद कर रहे हैं। अब अगर हम आपके portfolio की तरफ देखते हैं तो करीब आपके पास सात फंड हैं जो थोड़े ज्यादा हैं मेरे ख्याल से। इतने ज्यादा फंड्स होने की कोई जरूरत नहीं है। एक फंड मैं देख रही हूँ कि आपने एक नया फंड इन्वेस्ट किया है एनजे फ्लेक्सी कैप। तो एक और बात मैं कहना चाहूंगी कि बहुत बार।
लोग ऐसे बोलते हैं कि हमें दस रुपए की एनएवी में मिल रहा है तो सस्ता मिल रहा है, ऐसी कुछ बात नहीं होती है। हमें जो देखना है वो ये है कि एनएवी की ग्रोथ क्या है, ये नहीं कि एनएवी का अमाउंट क्या है, तो वो दस रुपए हो, सौ रुपए हो, हजार रुपए हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, राइट? जनरली मैं एनएफओस के फेवर में नहीं हूँ, बट अब जब आपने शुरू कर दिया है और आपने कर दिया है तो कोई बात नहीं, बट सर्टेनली आपके portfolio में ये जो इंफ्रास्ट्रक्चर फंड है, मैं इसके फेवर में बिल्कुल नहीं हूँ, क्योंकि जो सेक्टर फंड्स होते हैं वो बहुत कॉन्सेंट्रेटेड होते हैं और वो काफी वॉलेटाइल रहते हैं। और ऐसा है ना कि सेक्टर फंड्स में कुछ साल अच्छा रहता है प्रदर्शन, फिर कुछ साल बहुत बुरा रहता है, क्योंकि ये बहुत ही ज्यादा साइक्लिकल सेक्टर भी है। और एक और बात है कि जो भी एनी सेक्टर फंड में जो भी हाई कन्विक्शन स्टॉक्स होंगे वो वैसे भी जो आपके पास ब्रॉड बेस्ड फंड्स हैं वो उनमें भी रहेंगे। जैसे आपके पास multi cap Kotak, Axis, NJ flexi cap funds हैं, इन सब में भी ये जो हाई कन्विक्शन स्टॉक्स हैं इस सेक्टर के वो तो वैसे भी रहेंगे। सो आई विल सजेस्ट कि आप इंफ्रा फंड से एग्जिट कीजिए। दूसरा, आई होप कि जो आपने इन्वेस्टमेंट्स किए हैं, एक तो पाँच, पाँच से सात साल ठीक है, बट इसमें आपका एक स्मॉल कैप भी है और स्मॉल कैप में बस आप ये ध्यान रखिए कि वॉलेटिलिटी बहुत रहेगी, तो क्या आप ये वॉलेटिलिटी लेने के लिए तैयार हैं या नहीं, इसके बारे में आप सोचिए। और तीसरी बात मैं कहूंगी कि जो रिटर्न्स आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं, काफी बार मैंने सुना है कि काफी लोग कहते हैं मुझे कि सिप में तो बड़ी आसानी से पंद्रह परसेंट बन जाएगा। सो आई विल सजेस्ट कि थोड़ा सा आप अपना रिटर्न्स का एक्सपेक्टेशन मॉडरेट कीजिए। मेरे ख्याल से दस से बारह परसेंट का रिटर्न एक्सपेक्टेशन बनाना अच्छा रहेगा। ये पंद्रह परसेंट हुआ तो बहुत अच्छा है, बट ऐसा नहीं होना चाहिए कि हम पंद्रह परसेंट लेके चल रहे हैं और देन हम निराश हो जाएं बाद में, है, है ना? तो ये दो तीन बातें आप ध्यान में रखिएगा प्लीज।
ओके, तो चलिए आपके portfolio रिलेटेड सलाह आपको दी गई है। थीमेटिक सेक्टोरल फंड को वैसे भी अवॉइड करना चाहिए, यूजुअली भी आ, हमारे तमाम गेस्ट यही बताते हैं और इसीलिए आईसीआईसीआई प्रू इंफ्रा से आप निकलने की सलाह आपको दी गई है। एनएफओ फंड्स को यूजुअली अवॉइड करना चाहिए, बट आपने लिया है तो अब होल्ड रखिए। स्मॉल कैप फंड्स की परफॉर्मेंस को टाइम टू टाइम रिव्यू करते रहें। ये रहा सजेशन, 10-12 परसेंट तक का एक एक रिटर्न आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। संजय नामदेव मध्य प्रदेश से हमारे साथ कनेक्टेड हैं। संजय जी नमस्कार, बताइए क्या सवाल है आपका?
ओ मैडम मेरा जो है पच्चीस लाख पर मंथ की एसआईपी है और ये पत्नी का और मेरा दोनों का मिला के और मेरा पच्चीस हाँ अभी वर्तमान में उसकी वैल्यू थर्टी थ्री लाख के आसपास है।
पच्चीस हजार रुपये महीना की, राइट?
तो मैं ये जानना चाह रहा था कि हमको मतलब छः सात साल बाद लगभग कितना इकट्ठा कितना पैसा इकट्ठा हो जाएगा हमारे पास?
हम्म
यही मेरे का जानने का है।
ओके चलिए। तो सिक्स इयर्स का होराइजन है। सिक्स इयर्स में कितना एक्यूमुलेशन ये कर पाएँगे इस portfolio से, ये ये जानना चाहते हैं। ट्वेंटी फाइव थाउज़ेंड पर मंथ की इनकी कलेक्टिव एसआईपी है। फंड्स के नेम मैं बताऊँ तो ICICI Pru Nifty large mid cap three thousand per month three thousand per month ICICI Pru energy opportunities fund में वन वन थाउज़ेंड ईच डाल रहे हैं। H D F C top hundred और ICICI Pru multi asset fund में। इसके अलावा portfolio देखेंगे तो H D F C top hundred के बाद इनके पास Nippon India B N F services है, निपॉन इंडिया लार्ज कैप है, Nippon India multi cap, ICICI Pru India opportunities, ICICI Pru flexi cap, इन पाँचों फंड्स में टू टू थाउज़ेंड ईच डाल रहे हैं। तो ये दो portfolio हैं बेसिकली इनके। एक इनकी वाइफ का portfolio है जिसमें H D F C top hundred, Nippon India focus, Nippon India B N F services है। तो ये दोनों ही पोर्टफोलियोज हम अभी डिटेल्स शेयर कर चुके हैं। अब बताइए इनका पूरा portfolio दोनों का अगर देखें, इनकी वाइफ का और इनका, considering thirty three lakhs already portfolio की वैल्यू है, क्या एक्सपेक्ट करें ये कितना फंड एक्यूमुलेट कर पाएँगे इन सिक्स इयर्स?
Um, तो सबसे पहले मैं portfolio के बारे में बात करूँगी। आपने दो फंड्स में ज़्यादातर, दो फंड हाउसेस में ज़्यादातर पैसा डाला है। एक तो है निपॉन और दूसरा है आईसीआईसीआई। अब अगर हम अपने आपकी सारी जो स्कीम्स हैं उनका portfolio ओवरलैप देखते हैं तो बहुत ज़्यादा है। तो इसका मतलब ये है कि आपने इतने सारे स्कीम्स में पैसे डाले हैं बट एक्चुअली आपको डाइवर्सिफिकेशन नहीं मिल रहा है क्योंकि करीब 30 टू 50% ओवरलैप है। अच्छा, ऑलरेडी मैंने सेक्टर फंड्स के बारे में अभी प्रीवियस कॉलर को भी यही सलाह दी थी कि सेक्टर फंड्स बहुत कॉन्सेंट्रेटेड रहते हैं, तो इससे और जनरली अगर आप कोई भी फंड देखेंगे, किसी भी फंड का portfolio देखेंगे, वैसे भी आप बैंकिंग का काफी हाई एक्सपोजर देखने को मिलेगा किसी भी portfolio में, राइट? सो एक तो एक चीज जो होती है diversification, diversification is among different categories and among fund houses also, because अगर आप एक ही फंड हाउस के सारे स्कीम चूज कर रहे हैं तो आपको स्टाइल ऑफ मैनेजमेंट सिमिलर मिलेगा, राइट? अब आपके पास मल्टी कैप है ICICI, you have multi cap from Nippon. So what I will suggest is थोड़ा आपको portfolio कंसोलिडेट करना पड़ेगा। सबसे पहले जो ये आपका HDFC top hundred, Nippon large cap है, जो भी आपका लार्ज कैप होल्डिंग है, that you can move to a Nifty 50 index fund, like for example ICICI, right? Second thing, जो बैंकिंग एंड फाइनेंशियल सर्विसेज वाला जो भी फंड है वो आप एग्जिट कीजिए। And I would actually say that you add another fund to your portfolio, which is Parag Parikh Flexi Cap Fund, because you have everything which is there only in ICICI and Nippon. Um, finally, uh, आप पूछ रहे थे कि कितना बढ़ सकता है, तो जो मैंने 12% के हिसाब से कैलकुलेशन की है, करीब एक वन, वन पॉइंट टू फाइव करोड़ तक छह साल में बढ़ सकता है, टेकिंग इनटू अकाउंट आपकी पच्चीस हजार की सिप है और, और आपका ऑलरेडी थर्टी थ्री लाख का, अ, portfolio का वैल्यू है।
ओके, चलिए, तो ये रहे आपके लिए सजेशंस। और जैसे बताया अमरिन ने, एक ही फंड हाउस को भी अवॉइड करना चाहिए। कैटेगरीज के साथ साथ फंड हाउस डाइवर्सिफिकेशन भी बहुत इंपॉर्टेंट है और इसीलिए आपको सलाह दी गई है। कुछ फंड जिनसे आपको निकलना है वो आप नोट कर लीजिए। H D F C top hundred, Nippon India large cap, Nippon India B N F services. वैसे भी सेक्टोरल फंड को अवॉइड करना चाहिए, तो ये सजेशन है। इंडेक्स फंड आप एक शामिल कर सकते हैं अपने portfolio में। बात करते हैं अब मानिकनाथ से, हैदराबाद से हमारे साथ कनेक्टेड है। मानिकनाथ जी नमस्कार, बताइए क्या सवाल है?
जी गुड इवनिंग मैम। अभी मेरे चार एस I P चल रहे हैं, सितंबर 2024 से चालू किया है। अ, उनके नाम है Nippon India small cap, Motilal Oswal mid cap, Parag Parikh flexi cap, ICICI Pru value discovery.
हम्म,
अभी मैं और छः हज़ार की एस I P करना चाहता हूँ एवरी मंथ, तो कौन से फंड्स में ऐड करना सही रहेगा और ये रीबैलेंसिंग कहाँ कहाँ करूँ पैसे, ये टेन थाउजेंड किस फंड में कितना रहना चाहिए?
हम्म, ओके।
मेरा टाइम होराइजन है फिफ्टीन टू ट्वेंटी ईयर्स।
ओके, तो 15 टू 20 इयर्स का टाइम होराइजन, यंग इन्वेस्टर हैं मणिकांत 25 इयर्स के, और 4000 की एस I P already चल रही है, 6000 पर मंथ ऐड करना चाहते हैं, यानी टोटल एस I P amount हो जाएगा दस हज़ार रुपये महीना। दस परसेंट एनुअली स्टेप अप करने का भी इनका टारगेट है। 15 टू 20 इयर्स के होराइजन में कितना एक्यूमुलेट करेंगे जानना चाहते हैं। फंड सिलेक्शन कैसा है ये भी समझना चाहते हैं। portfolio एग्जिस्टिंग दिखाएं तो चार फंड, चारों में थाउजेंड ईच डाल रहे हैं। Nippon India small cap, Parag Parikh flexi cap, Motilal Oswal mid cap और आईसीआईसीआई प्रू वैल्यू डिस्कवरी। बताइए इमरान, इनके लिए सजेशंस।
तो सबसे पहले तो मैं पूछना चाहूंगी कि आपने अभी ही एक महीने पहले शुरू किया है, तो आपने रीबैलेंस के रीबैलेंसिंग के बारे में क्यों सोचा? तो सबसे पहले जो आपने चार फंड चुने हैं वो तो अच्छे हैं। अब आप और एसआईपी जो करना चाह रहे हैं, अ, मैं बस कहूंगी कि आप एक मिड कैप फंड ऐड कीजिए एंड जो एग्जिस्टिंग है, अ, जैसे मेरे मिड कैप आप ऐड कर सकते हैं, तो इन फाइव फंड्स में ही ये जो दस हजार है आप टू टू थाउजेंड कर दीजिए। Don't add any more funds, पांच फंड्स के ज-, अ, के ऊपर जरूरत नहीं है portfolio की। अच्छा, एक चीज जो मेरे को बहुत अच्छी लगी कि, अ, आपने स्टेप अप सिप के बारे में बात किया है और, अ, अ, आजकल मैं काफी देख रही हूँ कि ये कॉन्सेप्ट काफी लोग अब अपना रहे हैं, जो अच्छी बात है, क्योंकि ऐसा है कि रिटर्न्स हमारे हाथ में नहीं होते हैं एंड रिटर्न्स जैसे कि मैं कह रही हूँ टेन टू ट्वेल्व परसेंट अगर हम सोच के चल रहे हैं, then what is important is that we need to focus on increasing our corpus. And corpus बढ़ाने का एक तरीका है by doing step up SIP, because इससे क्या होता है कि फाइनली अगर आप लंबी समय तक होल्ड करते हैं तो जो आपका कॉर्पस है वो बहुत ज्यादा बढ़ने की उम्मीद हो सकती है, given the fact that equities give very good returns. तो ये बहुत अच्छा है कि आप स्टेप अप सिप के बारे में सोच रहे हैं। सो मेरी यही सलाह रहेगी कि ये चार फंड्स के साथ मिरे मिड कैप ऐड कीजिए और इसमें ही बने रहिए। अ, कहीं आपको रीबैलेंसिंग अ, करने की जरूरत नहीं है। Now if you are investing ten thousand rupees per month for twenty years with a ten percent step up SIP, assuming 12% return, you can uh, expect a corpus of about 2 crores.
Okay चलिए, तो ये रहा सजेशन आपके portfolio को लेकर और थोड़े से चेंजेस सजेस्ट किए गए हैं। मिड कैप फंड आप एक ऐड कीजिए अपने portfolio में, टाइम टू टाइम तो रिव्यू करते रहे ही। आ, कुछ फंड्स भी आपको सजेस्ट किए गए हैं। मेरे एसेट का मिड कैप आप पिक कर सकते हैं निवेश के लिए अपने portfolio में। तो इन सभी चीज़ों को इम्प्लाई कीजिए जो भी सजेस्ट किया है आपको मृन ने, और अपने portfolio को टाइम टू टाइम रिव्यू ज़रूर करते रहें। बात करेंगे अगले कॉलर से, करण अरोरा पंजाब से हमारे साथ कनेक्टेड हैं। करण नमस्कार, बताइए क्या सवाल है आपका?
हाँ, नमस्ते मैम। मैम मैं करण बात कर रहा हूँ अपना पंजाब से।
नमस्ते, पूछे सवाल।
मैम मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि जो मेरे अभी portfolio अभी रेडी किया हुआ है उसके बारे में कि वो क्या वो ठीक रहेगा मेरे को जो लक्ष्य प्राप्त करने।
आपकी existing S I P eleven thousand per month की है, कब से आप इन्वेस्ट कर रहे हैं, कितना इकट्ठा हो चुकी है राशि अभी?
मैम अभी तक थर्टी टू लाख हो चुकी है।
ओके, बत्तीस लाख के portfolio की वैल्यू भी ग्यारह हजार की एस I P है। क्या होराइजन आप लेके चल रहे हैं?
मैम फिफ्टीन करोड़ का टारगेट अभी बीस साल का मेरा टाइम पीरियड रहेगा।
ओके ओके, तो ट्वेंटी ईयर्स में फिफ्टीन करोड़ का टारगेट, थर्टी टू लाख portfolio की वैल्यू, इलेवन थाउजेंड पर मंथ की एस I P existing है। फंड्स दिखाते हैं इनके, H D F C mid cap opportunities, S B I Magnum global, quant E L S S tax saver, U T I flexi cap fund, ये तमाम फंड्स हैं इनके पास। इसके अलावा ये वो बेसिकली फंड्स हैं जहां पर इनकी एस I P चल रही थी, लेकिन अब ये बंद कर चुके हैं। कितनी राशि इन फंड्स में इकट्ठा हुई है वो डिटेल्स इन्होंने शेयर की है। लगभग पैंतीस हज़ार से लेकर दो ढाई लाख रुपए तक का अमाउंट इन फंड्स में है। एक्टिव portfolio है आ, कौन सा वो स्क्रीन पर है। मेरा asset large and mid cap, Nippon India multi cap twenty five hundred each, D S P small cap, Kotak flexi cap, Parag Parikh flexi cap में टू टू थाउजेंड ईच ये डाल रहे हैं। इसके अलावा इनके जो दूसरी इन्वेस्टमेंट्स हैं उसमें एनपीएस में फोर्टीन थाउजेंड का डाल रहे हैं ये इन्वेस्टमेंट, और एनपीएस में भी साढ़े पंद्रह लाख के आसपास हो चुके हैं। सुकन्या समृद्धि योजना में फाइव थाउजेंड पर मंथ का निवेश है, यहाँ भी पिछहत्तर हज़ार का कॉर्पस है। तो पूरा portfolio आपने देखा, इनका जो गोल है वो ट्वेंटी ईयर्स में फिफ्टीन करोड़ का है। बताइए इमरान।
ठीक है, तो सबसे पहले तो आ, काफी बड़ा गोल है आपका। आ, अगर हम छह परसेंट के हिसाब से इन्फ्लेशन लेते हैं तो जो आपका पंद्रह करोड़ का गोल है वो बीस साल के बाद करीब 45 करोड़ का हो जाएगा। अ, इसमें मैंने अकाउंट किया है कि आपके पास ऑलरेडी कुछ एग्जिस्टिंग इन्वेस्टमेंट्स हैं, तो पहले तो ये अमाउंट पाने के लिए आपको करीब महीने के चार साढ़े चार लाख रुपए का निवेश करना पड़ेगा। अब दूसरी बात आपके फंड्स को लेकर, तो अ, जो आपके एग्जिस्टिंग फंड्स जिसमें आपकी सिप चल रही है वो सही है। अ, थोड़ा सा मुझे यही लग रहा है कि आपका लार्ज कैप का एक्सपोजर थोड़ा ज़्यादा है, क्योंकि आपके पास दो फ्लेक्सी कैप हैं, एक लार्ज एंड मिड कैप है, एक मल्टी कैप है, राइट? सो आई फील कि अगर आपका इतना बड़ा लक्ष्य है और आपके पास लंबे समय भी है, अ, थोड़ा सा अ, मेरे ख्याल से आपको रिस्क बढ़ाना पड़ेगा portfolio में, and maybe not not flexi cap और स्मॉल कैप जो है उसमें तो आप बने रहिए, बट जो multi cap and large and mid cap fund है उसको आप मिड कैप में जरूर कन्वर्ट कर दीजिए। उन दोनों को मिलाकर आप एक uh, मिरे एसेट का ही मिड कैप ले सकते हैं। तो सबसे पहले तो मेरी ये सलाह रहेगी, क्योंकि जनरली जो हम देखते हैं कि अगर किसी का 15-20 साल का टाइम फ्रेम है तो उस टाइम फ्रेम में मिड कैप और स्मॉल कैप का परफॉर्मेंस ज्यादा अच्छा रहता है। एंड सिंस आपका गोल इतना बड़ा है एंड इतना ज्यादा गैप है जो आपका इन्वेस्टेड अमाउंट है versus the amount that you need to invest. दूसरी जो आप चीज बहुत अच्छी कर रहे हैं, मैं बहुत खुश हूँ ये देखकर कि आप एनपीएस में निवेश कर रहे हैं। अब एनपीएस में भी बहुत सारे ऑप्शंस हैं। अगेन गिवन कि आपका 20 साल का टाइम फ्रेम है, I would recommend कि अम, आप एक्टिव इक्विटी ऑप्शन में निवेश कीजिए, बिकॉज इसमें आपको अप टू 75% इक्विटी में डाल सकते हैं and up to the age of 50 also you will have 50% allocation to equity and only after that the allocation will come down. So I will suggest कि आप जरूर चेक कीजिए कि आपने कौन से ऑप्शन में निवेश किया है एनपीएस में। जो भी ऑप्शन हो, मेरी ये सलाह होगी कि आप एक्टिव इक्विटी में जाइए, क्योंकि 20 साल के समय में uh, उस the probability of getting high returns is very good over there.
Okay
Um, that is why, of course, Sukanya Samriddhi is also a good investment.
okay Okay, तो आपके इन्वेस्टमेंट सही है, आप इन्वेस्टेड रहिए, आपके फंड चॉइसेस भी ठीक है, एनपीएस में निवेश भी सही है, तो अपने portfolio में बने रहिए, यही आपके लिए सलाह है। रुक रहे इसी के साथ एक ब्रेक के लिए, ब्रेक के उस पर कुछ और क्वेश्चंस को करेंगे शामिल, जल्द वापस आते हैं।
के ऊपर तो काफी चर्चा हो चुकी है कि मार्केट के वैल्यूएशंस हिस्टोरिकल लेवल से थोड़े हायर लेवल पे हैं। ऐसे समय में जहाँ पे ग्रोथ और ग्रोथ की विजिबिलिटी कम होगी, उन जगहों पे रिस्क बढ़ जाता है। तो जहाँ पे ग्रोथ ज्यादा अच्छी से नजर आ रही हो, क्वांटम भी अच्छा हो और सर्टेनिटी भी ज्यादा हो, उन एरियाज में रिस्क रिलेटिवली कम होता है। डोमेस्टिक सिक्लिकल्स काफी अच्छा कर रहे हैं और आगे भी अच्छा करेंगे एंड uh, इसलिए उस स्पेस में ग्रोथ ज्यादा अच्छे से नजर आती है। मोस्ट ऑफ द इंडाइसेस में जहाँ पे 10-12 परसेंट की ग्रोथ आना मुश्किल हो रखा है, डोमेस्टिक सिक्लिकल्स में देर काफी एरियाज ऐसे हैं, स्पेशली जैसे कि पावर हुआ या प्रीमियम रियल एस्टेट है, कंज्यूमर डिस्क्रिशनरी स्पेस में जैसे कि रिटेल जैसी स्पेस है, इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग जैसी स्पेसेस हैं और डिफेंस जैसी स्पेसेस हैं, यहाँ पे काफी हद तक ग्रोथ हायर डबल डिजिट्स में भी रह सकती है।
बाजार शुरू होने से पहले कीजिए मुनाफे की तैयारी।
कोई नई रिस्क पोजीशन ना लें इस मार्केट में अगले दो दिन के लिए, थोड़ी पार्शियल प्रॉफिट बुकिंग भी करें।
जानिए सेंसेक्स और निफ्टी की कैसी होगी चाल।
आधे परसेंट के गैप के साथ आज निफ्टी 50 की शुरुआत बढ़िया होगी, सवा सौ पॉइंट ऊपर।
और कौन से स्टॉक्स आपको बनाएँगे माला माल।
चार्ट सेटअप भी यहाँ पे बहुत अच्छा बढ़िया बना हुआ है।
ट्रेड कर रहा है टू सेवन एट थ्री पर।
आई थिंक यहाँ पर आप खरीदारी कर सकते हैं।
देखिए मुनाफे की तैयारी। एक चेहरा जो मार्केट का हर मूव पहचानता है, एक चेहरा जो आपको मार्केट की बारीकियाँ समझाता है, एक चेहरा जिसे सिर्फ आपका मुनाफा दिखता है, एक चेहरा जिस पर पूरा इंडिया भरोसा करता है। देखिए मार्केटर्स अनुज सिंघल के साथ सिर्फ सीएनबीसी आवाज पर।
कहते हैं सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर बनने के लिए सही नॉलेज और सही गाइडेंस का होना बहुत जरूरी है। इसी बात को ध्यान में रखकर सीएनबीसी आवाज आपके लिए लेकर आ रहा है स्टार्टअप गुरुकुल। इस इनोवेटिव वेबिनार में हम आपको स्टार्टअप इकोसिस्टम को गहराई से समझने में मदद करेंगे। साथ ही वो सारे टॉपिक्स कवर करेंगे जो आपकी आइडिया को एक सक्सेसफुल स्टार्टअप बनाने के काम आएँगे। इसमें पार्टिसिपेट करने के लिए दिए गए लिंक पर अभी क्लिक करें और 7 दिसंबर की सीट आज ही रिजर्व करें। जल्द मिलेंगे स्टार्टअप गुरुकुल में।
इन अ सेंस मार्केट थोड़ा यूफोरिया में चल रहा था, लेकिन अगर आप इंडेक्स की तरफ देखोगे तो इंडेक्स में इतनी कटौती हुई नहीं है। इंडेक्स वाइज ऊपर से पाँच छः परसेंट है, विच इज़ नाउ स्टॉक्स में 25 से 40 टका का आ, का फॉल देखने को मिला है।
छः परसेंट गिरे हम।
सो नॉर्मली the bull market का ये साइन होता है कि पीपल्स पोर्टफोलियोज एक्चुअली अगर आप देखोगे छः महीने से ही करेक्शन चला आ रहा है। Portfolios are down 25 to 30 percent even over a six month period. पहले ऐसा नहीं था कि अगर ख़राब रिजल्ट होते थे तो दो तीन परसेंट में निपटता था, फिर बाय ऑन डिप्स के बेसिस में लोग खरीद लेते थे। यहाँ पर क्या देख रहे हैं कि even if the results are reasonable markets are falling. तो it shows कि और जनरली अगर आप मार्केट के you know लोगों से पूछो, at least some of the HNIs, most of them were saying कि हमारा वो इन्वेस्टेबल सरप्लसेस बंद सा हो गया था। So the liquidity was always was already drying up. Plus ये जो सेबी के कर्व्स आए हैं कि एक्सचेंजेस में क्या क्या स्टॉक्स मार्जिन के तौर पे यूज़ कर सकते हैं, क्या क्या स्टॉक्स नहीं यूज़ कर सकते हैं, वो लिस्ट जो है इतनी छोटी हो गई थी कि a lot of the mid cap which were being funded on you know by brokers और
आप देख रहे हैं your money, मृन हमारे साथ बनी हुई है। फटाफट से पूछ लेते हैं मृन के टॉप फोर फंड्स उन इन्वेस्टर्स के लिए जो मृन के चॉइस के हिसाब से नया portfolio क्रिएट करना चाहते हैं। मृन बताइए आपकी पिक्स क्या हैं?
ICICI Prudential Nifty 50 Index Fund, Parag Parikh Flexi Cap Fund, Mirae Mid Cap Fund and ICICI Short Duration Debt Fund.
Okay, तो ICICI Pru Nifty fifty index fund, Parag Parikh flexi cap fund, Mirae mid cap fund, ICICI short duration debt fund, ये चारों फंड चॉइसेस कॉम्बिनेशन है पूरे कंप्लीट portfolio के लिए। अगर आप नया portfolio क्रिएट करना चाहते हैं तो इन चॉइसेस के साथ जा सकते हैं और एक कंप्लीट portfolio बन सकता है। कोई एक फंड पिक ना करें, डिपेंडिंग कि आपके portfolio में ऑलरेडी एग्जिस्टिंग फंड्स कौन से हैं उसके हिसाब से इन्हें पिक करें, ध्यान में रखते हुए कि एएमसी और फंड डाइवर्सिफिकेशन दोनों में ही ज़रूरी है, इस बात पर गौर करना। तो एक कंप्लीट पैकेज के तौर पे ये चार चॉइसेस हैं आपकी स्क्रीन पर। चलिए, thank you मृन शो में आने के लिए, सभी क्वेरीज को आंसर करने के लिए, साथ ही साथ ये टॉप चॉइसेस बताने के लिए शुक्रिया। और इसी के साथ your money में तो इतना ही, लेकिन खबरों पर अपडेट रहने के लिए सीएनबीसी आवाज़ के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से जुड़े रहिए, फेसबुक, ट्विटर, YouTube. खबरें जारी हैं ब्रेक के उस पार भी। नमस्कार।
कि पीपल इन द मार्केट वो इनएलिजिबल हो गए। I think this correction is good, it's been far more brutal than we thought, but अभी करेक्शन फील हो रहा है, पहले फील नहीं हो रहा था। पोर्टफोलियोज में लोगों को फील, उनको लग रहा था कि एक स्टॉक नहीं चला तो दूसरा चल जाएगा, but right now even the winners are facing headwinds.
मुझे जो लार्ज कैप्स है, जो निफ्टी के आप समझ लीजिए स्टॉक्स हैं या उसके बियॉन्ड भी, उतना बड़ा रिस्क नहीं लग रहा कि बहुत सस्टेन्ड क्रैश आएगा। वो हो सकता है कि बीच में रिएक्शन आए और वो वो तो बाज़ार का नियम है, कभी भी मार्केट एक तरह से नहीं चलती है, बीच में नीचे आती है ऊपर आती है, पर बड़े क्रैश का खतरा इसलिए नहीं लगता है क्योंकि जैसा मैंने पहले भी कहा कि मार्केट ट्रेंड लाइन के ऊपर नहीं है। जो चौदह पंद्रह परसेंट आपका चालीस पैंतालीस साल का जो रिटर्न है वो पूरा जो 2010 से 20 का दशक था वहाँ आपको फिक्स डिपॉजिट वाले रिटर्न मिले, 9 परसेंट भी रिटर्न नहीं कंपाउंड किया, तो उसके बाद से जो मार्केट चला अभी भी आप ट्रेंड लाइन तक नहीं पहुँचे। लेकिन बहुत सारे एरियाज़ हैं मार्केट में जहाँ खतरे की घंटी है, जहाँ आपको केयरफुल रहने की ज़रूरत है, और अधिकतर वो एरिया है जहाँ सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट रहा है, जो वहीं पे फ्रॉथ आती है हमेशा, जहाँ पर आप समझ लीजिए, मैं बोलती हूँ ये अच्छा थंब रूल है कि जहाँ भी जिस थीम पर बहुत सारे new N F Os, new fund offerings आते हैं, वो थीम ख़त्म होने की कगार पे होता है हमेशा, ऑलमोस्ट हमेशा। और बाकी भी जैसे I P O market में आप देख लीजिए, वहाँ बहुत फ्रॉथ है कि आप खरीद रहे हैं, उस आप वो स्टॉक खरीद रहे हैं, ये ये आप सोच ही नहीं रहे हैं, आप तो सोच रहे हैं कि ये एक लॉटरी है, लग गई तो मैं जैसे ही वो स्टॉक अलॉट होगा उसको बेच देंगे, जो कि सेबी का डेटा भी यही दिखाता है कि जब स्टॉक अलॉटमेंट होती है अधिकतर लोग एक हफ्ते के अंदर बेच देते हैं। तो वो सब खतरे के एरियाज़ हैं, लेकिन जो main stream large cap stocks हैं वहाँ उतना खतरा मुझे नहीं नज़र आता है।
काफी टाइम के बाद देख रहे हैं कि हम लोग की मार्केट में अभी थोड़ी करेक्शन आ रही है। इनफैक्ट अगर देखा जाए तो इलेक्शन के बाद जो मार्केट एक पीक बना था, राइट, रिजल्ट्स के बाद, वहाँ से मार्केट की जो ब्रेड्थ है वो काफी वीक हो गई है। ब्रेड्थ वीक हो गई माने काफी कंपनी जो है इंडेक्स में वो भी इंडेक्स को अंडर परफॉर्म कर रही है अभी। सो, तो वही क्लियरली एक ट्रेंड है और उसका आई मीन कारण तो एक सही, सही बात की कि अर्निंग्स ग्रोथ मोमेंटम है, ओके, वो थोड़ी स्लो डाउन हो रही है। सो लास्ट दो तीन साल में अगर देखो तो निफ्टी की अर्निंग्स ग्रोथ अराउंड बीस टका कैगर से चल रही थी, तो वो अभी ये क्वार्टर में और ये फर्स्ट हाफ के भी नतीजे आ रहे हैं, वहाँ पे हमें दिख रहे हैं कि high single digit around nine ten percent के आसपास ग्रोथ हो सकती है। तो क्लियरली उसके कारण भी थोड़ी वीकनेस दिख रही है। और, और लास्ट एक महीने से हमने देखा है कि एफ आई एस की बड़ी मात्रा में सेलिंग हुई है। हालाँकि लॉन्ग टर्म आउटलुक जो है इकोनॉमी का और अर्निंग्स ग्रोथ का वो भी ठीक ही है, ऐसा कुछ मेजर रिस्क नहीं दिख रहा है कोई भी सेक्टर में। हालाँकि थोड़ी जो एक्सपेक्टेशंस थी, ओके, उसके मुकाबले जो नतीजे आ रहे हैं वो थोड़े से नीचे आ रहे हैं, इसके लिए मार्केट में थोड़ी करेक्शन हमें दिख रही है।
इस बार दिवाली पर अपनी और अपनों की ज़िंदगी में खुशियों का रंग भरें।
तोहफों की एक नई परंपरा शुरू करें।
अपने अपनों को दें फाइनेंशियल फ्रीडम का गिफ्ट।
मिठाई की मिठास के साथ अपने पेरेंट्स को एक बेहतरीन हेल्थ इंश्योरेंस प्लान खरीद कर दें।
गोल्ड ज्वेलरी के अलावा अपनी लाइफ पार्टनर को गोल्ड बॉन्ड्स देने का रिवाज।